दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर विधानसभा का चुनाव हो चुका है। विधानसभा चुनाव का परिणाम भी कल आ गया और देर शाम होते होते हरियाणा की सभी 90 विधानसभा सीटों के चुनाव परिणाम घोषित हो गए। भारतीय जनता पार्टी ने हरियाणा के अंदर एक इतिहास बना दिया। 48 विधायकों के साथ भारतीय जनता पार्टी ने हरियाणा के अंदर सत्ता की हैट्रिक लगाई है। जब से हरियाणा बना तब से ऐसा पहली बार हुआ कि किसी राजनीतिक दल को लगातार तीसरी बार सरकार बनाने का मौका मिला हो। हालांकि इससे पहले कांग्रेस 2004 और 2009 में लगातार 10 साल सत्ता में रह चुकी है। भारतीय जनता पार्टी 2014, 2019 लगातार 10 साल सत्ता में थी। इससे पहले किसी भी पार्टी को लगातार दूसरी बार भी सरकार बनाने का मौका नहीं मिला था। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने इस चुनाव के अंदर यानी कि 2024 में 48 सीटों की सरकार यानी कि पूर्ण बहुमत की सरकार के साथ हैट्रिक लगा करके एक हरियाणा के अंदर एक इतिहास कायम कर दिया है। इसके साथ साथ एक इतिहास हरियाणा के अंदर और बना है। हरियाणा की राजनीति की जब बात होगी तो बात होगी हरियाणा के लाल परिवारों की। लाल परिवार यानी कि चौधरी देवीलाल का परिवार, चौधरी भजन लाल का परिवार और चौधरी बंसी लाल का परिवार। हालांकि हरियाणा के लाल और भी हैं। संत हरद्वारी लाल हरियाणा के चौथे लाल माने जाते थे और पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल हरियाणा के नए लाल के रूप में माने जा सकते हैं। इस चुनाव के अंदर जो विधानसभा चुनाव अभी हाल ही में हुआ, जो तीन लाल परिवार प्रमुख हुए, चौधरी देवीलाल परिवार, चौधरी बंसी लाल परिवार और चौधरी भजन लाल परिवार, इन परिवारों के कुल मिलाकर के 16 सियासी वारिस चुनाव मैदान में थे। 16 सियासी वारिस चुनाव मैदान के अंदर अपनी भाग्य की परीक्षा कराने के लिए उतरे थे। लेकिन इस पूरे चुनाव के अंदर चौधरी देवीलाल परिवार से जिससे 10 नेता चुनाव मैदान में थे, 10, उनमें से मात्र 2 नेता चुनाव जीत पाए। चौधरी भजन लाल का परिवार जिनमें से 3 उनके सियासी वारिस चुनाव मैदान में थे, लेकिन चुनाव में जीत मिली केवल एक नेता को। और चौधरी भजन, चौधरी बंसीलाल का परिवार, उनके भी परिवार से उनके 3 सियासी वारिस चुनाव मैदान में थे, लेकिन चुनाव जीते केवल एक। आपको सिलसिलेवार बताऊं, चौधरी बंसीलाल परिवार से जो चुनाव मैदान में उतरे थे वो कहे तो बहन और भाई यानी कि चचेरे बहन भाई तो आमने सामने थे। चौधरी सुरेंद्र सिंह की बेटी किरण चौधरी की बेटी श्रुति चौधरी और उनके सामने थे रणबीर महिंद्रा के बेटे अनिरुद्ध चौधरी, तोशाम विधानसभा सीट से। श्रुति चौधरी चुनाव जीत गई और अनिरुद्ध चुनाव हार गए।
ये दो वारिस चौधरी बंसीलाल के और तीसरे सियासी वारिस थे बादरा से, उनको टिकट दिया था सोमवीर को, चौधरी बंसीलाल के दामाद। वो भी पहले एक बार विधायक रहे हैं, लेकिन इस चुनाव के अंदर चुनाव के अंदर चुनाव हार गए वो। यानी कि चौधरी बंसीलाल के परिवार से एक ही उनका सियासी वारिस श्रुति चौधरी तोशाम से चुनाव जीत पाई, अनिरुद्ध चौधरी और सोमवीर चुनाव हार गए। इसी प्रकार चौधरी भजनलाल परिवार से भी उनके तीन सियासी वारिस चुनाव मैदान में थे। जो उनके तीन सियासी वारिस चुनाव मैदान में आए वो थे चंद्रमोहन बिश्नोई पंचकुला विधानसभा सीट से, दूसरे उनके असली सियासी वारिस भव्य बिश्नोई कुलदीप बिश्नोई के बेटे आदमपुर विधानसभा चुनाव से, और तीसरे चौधरी भजनलाल के भतीजे दूड़ाराम फतेहाबाद विधानसभा सीट से। भव्य बिश्नोई और दूड़ाराम 2019 से 24 की विधानसभा में विधायक थे। भव्य बिश्नोई उपचुनाव जीते थे अपने पिता के स्थान पर और दूड़ाराम उन्नीस दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में ही विधायक बन गए थे। ये दोनों नेता चुनाव हार गए। भव्य बिश्नोई को लेकर के तो अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आदमपुर का किला ढह गया पहली बार। लेकिन इधर भव्य बिश्नोई हारे, उनको चंद्र प्रकाश आईएएस ने हराया और वहां दूड़ाराम हार गए, उनको बलवान सिंह दौलतपुरिया ने हराया। चौधरी भजनलाल के जो सियासी वारिस चुनाव जीते वो हैं चंद्रमोहन बिश्नोई पंचकुला से। चंद्रमोहन बिश्नोई ने ज्ञानचंद गुप्ता को हरा दिया, बड़े छोटे मार्जिन से चुनाव जीते लेकिन जीते। और चौधरी भजनलाल के सियासी वारिस के रूप में जो विधानसभा में एंट्री होगी वो हो गए चंद्रमोहन बिश्नोई। और अब बात कर लेते हैं चौधरी देवीलाल की। चौधरी देवीलाल के 10 सियासी वारिस इस चुनाव मैदान में थे। चौधरी देवीलाल के नाम पर राजनीति करने वाले ऐसे 10 नेता थे जो चुनाव मैदान में उतरे, लेकिन चुनाव जीते मात्र दो। एक चौधरी देवीलाल के पड़पोत्र और एक चौधरी देवीलाल के पौत्र। सबसे पहले आपको बताऊं कि उनके मैदान में उतरे कौन-कौन लोग। तो इंडियन नेशनल लोकदल से अभय सिंह चौटाला चुनाव मैदान में उतरे एलनाबाद से, चुनाव हार गए। रानिया से अर्जुन चौटाला चुनाव मैदान में उतरे, अभय सिंह चौटाला के बेटे ओम प्रकाश चौटाला के पोते चौधरी देवीलाल के पड़पौत्र। रानिया से वो चुनाव जीत गए, लेकिन उन्होंने अपने ही दद्दा को हरा दिया चुनाव में, रंजीत सिंह को। रानिया का विधानसभा चुनाव इंटरेस्टेड था और रानिया के अंदर रंजीत सिंह चुनाव हारे और हालांकि रंजीत सिंह तीसरे स्थान पर चले गए, दूसरे स्थान पर यहाँ कांग्रेस आई। और रानिया में चौधरी देवीलाल के परिवार के वारिस की पहली एंट्री हुई अर्जुन चौटाला। तीसरे सियासी वारिस चौधरी देवीलाल के मैदान में थे आदित्य देवीलाल डबवाली से। डबवाली से जो आदित्य देवीलाल चुनाव मैदान में उतरे, उनके सामने दिग्विजय चौटाला थे, वो भी चौधरी देवीलाल के परिवार से, चौधरी देवीलाल के परपोत्र। और एक साथ साथ और थे, वो थे अमित सिहाग। अमित सिहाग डॉक्टर के वी सिंह के बेटे, चौधरी देवीलाल के रिश्ते में पौत्र। इस चुनाव के अंदर डबवाली में आदित्य देवीलाल चुनाव जीत गए और आदित्य देवीलाल ने चुनाव हरा दिया दिग्विजय चौटाला को और अमित सिहाग को। यानी कि छह नेता, जिनमें से एक विधानसभा सीट पर तीन, एक पर दो और एक पर एक, ये मैंने आपको बताई। अगली विधानसभा की बात करते हैं तो फिर आ जाती है वो विधानसभा सीट उचाना। उचाना से चुनाव मैदान में थे दुष्यंत चौटाला। दुष्यंत चौटाला इस चुनाव में जब उचाना से उतरे थे तो कहा था कि उचाना से जीवन भर का नाता है, लेकिन उचाना विधानसभा क्षेत्र के लोगों ने, जिन्होंने दुष्यंत चौटाला को पिछले चुनाव में 2019 के चुनाव में लगभग पचास बावन हजार वोटों के अंतर से जिता दिया था, अब की बार उन्होंने दुष्यंत चौटाला की जमानत जब्त करवा दी। दुष्यंत चौटाला की उचाना में जमानत जब्त हो गई और उनको वोट आए लगभग साढ़े सात हजार के आसपास। चौधरी देवीलाल परिवार के सियासी वारिसों में अगर आठवीं बात करें तो फिर वो सुनैना चौटाला है। सुनैना चौटाला फतेहाबाद से चुनाव लड़ी। फतेहाबाद विधानसभा से चुनाव लड़ी सुनैना चौटाला और सुनैना चौटाला भी चुनाव हार गई। यहाँ पर चुनाव जीते बलवान सिंह दौलतपुरिया। यहाँ पर चौधरी भजनलाल का परिवार, चौधरी देवीलाल का परिवार सामने था। दोनों परिवारों के सियासी वारिस हार गए और बलवान सिंह दौलतपुरिया जीत गए। जो अगली विधानसभा सीट है वो टोहाना। टोहाना जहां पर देवेंद्र बबली हारे, परमवीर सिंह जीते और यहाँ पर चुनाव मैदान में थे चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के नवासे, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला के दोते कुणाल करण सिंह। इस चुनाव को कुणाल करण सिंह भी टोहाना से हार गए। यानी कि चौधरी देवीलाल के नाम पर सियासी वारिस, जो चौधरी देवीलाल के नाम पर राजनीति करते हैं, उसके अंदर बड़े दिग्गज अभय सिंह चौटाला चुनाव हार गए, बड़े नेता रंजीत सिंह चौटाला चुनाव हार गए, बड़े नेता उसके अंदर दुष्यंत चौटाला चुनाव हार गए, दिग्विजय चुनाव हार गए, अमित सिहाग चुनाव हार गए, सुनैना चुनाव हार गई और करण चुनाव हार गए। चुनाव जीतने वाले जो रहे वो आदित्य देवीलाल और अर्जुन चौटाला। यानी कि चौधरी देवीलाल, चौधरी भजनलाल और चौधरी बंसीलाल की जो सियासी विरासत है वो विधानसभा में दिखेगी तो सही, लेकिन उसकी वो ताकत नहीं होगी। क्योंकि ताकत के रूप में अगर कहें तो 2019 की विधानसभा के अंदर विपक्ष के विधायक थे अभय सिंह चौटाला, उनकी आवाज़ गूंजती थी विधानसभा में। सरकार के अंदर डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर थे दुष्यंत चौटाला, उनका सरकार के अंदर बड़ा औरा था। तीसरे नेता थे उसके अंदर रंजीत सिंह चौटाला, रंजीत सिंह चौटाला का भी बड़ा औरा था, रंजीत सिंह चौटाला पावर मिनिस्टर थे। इधर विधानसभा के अंदर नैना चौटाला थी, दुष्यंत चौटाला की मां, ओम प्रकाश चौटाला जी के बेटे की धर्मपत्नी पुत्र वधु, चौधरी देवीलाल की पौत्र वधु। अमित सिहाग विधानसभा के अंदर थे। अगर भजनलाल परिवार की बात करते हैं तो चौधरी भजनलाल परिवार से विधानसभा के अंदर जो प्रमुख नाम थे वो भव्य बिश्नोई थे और दूड़ाराम थे। भव्य बिश्नोई से पहले कुलदीप बिश्नोई थे। चौधरी बंसीलाल के परिवार की बात आएगी तो किरण चौधरी थी। अब की बार इन सियासी परिवारों के एक एक वारिस तो हैं। चौधरी देवीलाल परिवार के दो वारिस, चौधरी भजनलाल परिवार के और चौधरी बंसीलाल परिवार के एक वारिस, लेकिन विधानसभा के अंदर वो गूंज नहीं रहेगी जो गूंज कभी इन परिवारों की पहले रहती थी। आप मेरी बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।